गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स और आज हम पढ़ने जा रहे हैं carnot cycle. Carnot cycle thermodynamics की एक बहुत ही इम्पोर्टेंट साइकिल है और इसका नाम कार्नोट चक्र, हिंदी में कहें तो कार्नोट चक्र किस लिए पड़ा? क्योंकि इस साइकिल को देने वाले फ्रेंच साइंटिस्ट जो थे वो थे सैडी कार्नोट। उन्होंने इस साइकिल को दिया था और इसी वजह से इस साइकिल का नाम पड़ा कार्नोट साइकिल। इस साइकिल के द्वारा एक ऐसे हीट इंजन के बारे में बताया गया है जो ऊष्मा को कार्य में बदलता है और अधिकतम कितनी ऊष्मा को कार्य में बदला जा सकता है उसके बारे में ये साइकिल बताती है। इस आ, एक, एक हीट इंजन जिसकी ये साइकिल है उसको हम चार पदों में प्रदर्शित कर सकते हैं। ये हीट इंजन जो है वो चार पदों में चलता है। इसमें कार्यकारी पदार्थ के रूप में सैडी कार्नोट ने एक मोल आदर्श गैस को लिया था। उन्होंने इस गैस को एक सिलेंडर में भरा था, जो कि आपके स्क्रीन पे जो फिगर दिखाई देता है। उसमें जो सिलेंडर है, उसमें इस गैस को भरा गया था, एक मोल गैस को। और जो सिलेंडर है, उसके ऊपर एक फ्रिक्शनलेस यानी घर्षण रहित पिस्टन लगा हुआ था। अब जो फिगर आपके सामने खुले हुए हैं, उसमें फिगर नंबर ए जिस पे लिखा है आइसोथर्मल एक्सपेंशन यानी कि सम तापीय प्रसार जो एक मोल गैस है वो करेगी और फिगर बी पर पहुंचेगी। प्रसार का अर्थ होता है कि उसका आयतन जो है वो बढ़ जाएगा और समतापीय प्रसार का अर्थ होता है कि प्रसारण के दौरान जो तापमान है वो स्थिर रहेगा तंत्र का। तो गैस क्या है, सबसे पहले पद में जो हीट इंजन है उसमें समतापीय प्रसार करती है और आयतन में उसकी वृद्धि होती है, जो उसका जो वॉल्यूम है वो एक्सपेंड करता है और फिगर बी जो है वहाँ पर वो पहुँचता है। उसके बाद दूसरा पद जो है उसे हम रुद्धोष्म प्रसार कहते हैं और अर्थात इसमें फिर से गैस जो है उसका आयतन बढ़ेगा और रुद्धोष्म का मतलब होता है कि जो तंत्र की ऊष्मा है वो स्थिर रहेगी, वो नहीं बदलेगी। तो बी से हम सी में पहुँचते हैं, प्रसार हुआ है तो आयतन बढ़ रहा है। फिर हम देखते हैं तीसरा पद है आइसोथर्मल कंप्रेशन। आइसोथर्मल कंप्रेशन यानी कि इस पद के दौरान ये जो आइसोथर्मल कंप्रेशन है, इस पद के दौरान जो तंत्र है उसका जो तापमान है वो तापमान में नहीं बदलेगा और आइसोथर्मल कंप्रेशन या फिर समतापीय संपीड़न, समतापीय संपीड़न होगा। संपीड़न का अर्थ होता है आयतन कम हो जाना, इसलिए फिगर सी से हम फिगर डी की तरफ चल देंगे। ये जो है वो फिगर डी में जो आयतन है वो कम हो गया है और फिर इसका अंतिम पद जो है वो एडियाबेटिक कंप्रेशन है, यानी कि रुद्धोष्म संपीड़न है और उससे हम डी से फिर से, ये आप देखें जो डी है उससे हम फिर से कहाँ पर आ गए हैं? फिगर में देखिए, फिगर में हम डी से ए में आ गए हैं। यानी जो carnot cycle है उसमें एक ऐसे हीट इंजन के बारे में बताया गया है जिसमें हम फिगर ए से स्टार्ट कर रहे हैं, जो डायग्रामेटिकली आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। हम फिगर ए से स्टार्ट करते हैं, ए से हम बी में जाते हैं, बी से हम सी में जाते हैं, सी से हम डी में जाते हैं और डी से हम फिर से वापस ए में आ जाते हैं। तो ये एक चक्रीय प्रक्रम है। देखिए गोला पूरा हो रहा है ना, तो ये एक चक्रीय प्रक्रम है जिसके माध्यम से सैडी carnot ने ये बताने की कोशिश की थी कि जो ऊष्मा है अधिकतम वो कितनी कार्य में परिवर्तित हो सकती है, ये इन्होंने बताने की कोशिश की थी इस साइकिल के द्वारा। इस साइकिल को ग्राफिकली भी हम लोग समझ सकते हैं और वो हम अगले वीडियो में देखेंगे।